दोस्तों गर आप भी रोहित शर्मा, सर्फरास खान और जडेजा को बेहत खदरनाग बलेबास मानते हैं तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा आज की वीडियो का लाइक टार्गेट केवल 400 लाइक का है तो दोस्तों वीडियो को दिल से लाइक करना ना भूलें धन्यवाद दोस्तों श्री लंका के खिलाफ पहले टेस्ट मैच के पहले दिन जब भारत के गिर चुके थे 50 रन के कुल स्कोर पर 4 विकेट मुश्किल में थी हमारी भारतिय टीम तब भारत के कप्तान रोहित शर्मा ने संकड मोचन बनते हुए ठोका श्रतक तो ये देख सर्वरास खान और रविंदर जडेजा का भी जमकर दहाडबला जी हां दोस्तों तो अपनी धाकड बलेबाजी से कैसे उन्होंने करवाई टीम इंडिया की वापसी उनकी दुआधार बैटिंग के साथ साथ इस पहले टेस्ट मैच के पहले दिन की रोमान्चक हाईलाइट का पूरा वीडियो भी हम आपको दिखाने जा रहे हैं तो हमारे साथ अंतर तक बने रहीएगा लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है कि रोहित कोहली सर्फरास और जडेजा में कौन सबसे बहतरीन टेस्ट खिलाडी है अपनी कीमती रहे नीचे कॉमेंट करके जरूर बताईएगा दोस्तों जैसा कि आप तो जानते हैं कि भारत का श्री लंका दौरा बराबरी पर खड़ाय टी-20 सिरीज भारत ने अपने नाम करी तो वंडिय सिरीज श्री लंका की नाम रही जिसके बाद टेस्ट सीरीज के हिसाब बराबर करने के लिए टीम इंडिया आर प्रिम्दासा से स्टेडियम में श्री लंका के खिलाफ पहले टेस्ट में दो-दो हाथ करने के लिए कदम रख चुकी है जहां इस पहले टेस्ट मैच में सिक्का भी भारतिय कप्तान रोहित चर्मा के पक्ष में रहा उन्होंने टॉस जीत कर पहले बैटिंग करने का फैसला किया लेकिन शुरुआत में तो उनका ये फैसला अपने पैरों परी कुलहाडी मारने के समान साबित हुआ क्योंकि पहले दिन जब टीम इंडिया बैटिंग करने के लिए आई तब पहला सेशन तो हमारे लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं रहा जी यहां दोस्तों दरसल लंच से पहले टीम इंडिया ने अपने चार बलेबास पचास रनों के भीतर ही गवा दिये थे टीम इंडिया मुश्किल में नजर आ रही थी ऐसा लगने लगा था कि अब तो भारतिये टीम का कुछ नहीं हो सकता और आज के मैच में ही वो ऐसा कुछ हमें देखने को मिला जहां एक समय तो ऐसा था जिसे देखकर सबकी सासे ही थम गई थी जी हाँ आपको बता दे टीम इंडिया को इस मैच में विस्पोटक शुरुआत दिलाने के लिए ये शेस्वी जैसवाल के साथ भारतिये कप्तान रोहिच शर्मा की खतरनाग जोड़ी मैदान में उतरी थी लेकिन दोस्तों शुरुआत में ही श्री लंका के कप्तान धरंज जड़ी सिल्वा ने फैसला किया कि वो अपने सबसे बड़े मैच विनर कमिंडू मैंडेस से गेंदाजी करवाएंगे और अपना ये तीर निशाने पर लगा जब मैंडेस ने दूसरे ही ओवर में खतरनाग लग रहे ये शेस्वी जैसवाल का शिकार टीम इंडिया को पहल जड़ी ने पहले टेस्ट मैच में पानी फेर दिया जहां ये शुभुमन गिल भी केवल 12 रन बनाकर पवेलियन लोट जाएं केवल 28 रनों पर टीम इंडिया ने अपने दो बल्लेबास गवा दिये थे हाला कि एक छोर से भारतिये कप्तान रोहिच शर्मा मैदान में थे ल की टीम को 50 रन के कुल स्कोर से पहले ही लग चुके थे अभी भी रोहिच शर्मा भले धीमी बल्लेबाजी कर रहे थे लेकिन अपना विकेट किसी को देने के लिए तैयार नहीं थे अब यहां रोहिच शर्मा का साथ निवाने के लिए सर्फरास खान को भेजा गया जहां सर अब दोस्तों यहां इन दोनों बल्ले बाज़ों पर पूरा दारुमदार था भारती टीम को यहां से कम से कम दोस्तों रन के करीब ले जाने का और अब रोईच शर्मा को नचाने लंच काल के बाद ऐसा क्या सूचा उन्होंने कुछ सोचे समझे बिनाई चौके छक्कों की बरसात करना शुरू कर दी जी यहां दोस्तों वो समझ चुके थे कि इस मैदान पर धीमे बल्ले बाज़ी करके जरूर पर इस्तितियां बिगर सकती हैं ऐसे में तेज बल्ले बाज़ी करके यहां मैच को क्यो ना आगे तेजी से बढ़ाया जाए अब रोईच शर्मा तो अपने असली रंग पर आही चुके थे और उनका साथ निभाते हुए सर्वराज ने भी अप्ठान लिया था कि वो मुकाबले को पलटने का काम करेंगे दौनोबल लिबास बल्लों से मिलकर अब चौके छक्कों की बरसात करना शुरू कर दिया मैच तेजी से आगे बढ़ता चला गया दर्शकों को भी अब आनन्द आने लग गया जो स्कोर भारती टीम का पहले सेशन में मातर असी रंपर टिका हुआ था अब वही सकोर दूसरे सेशन में धाय सो पार कर गया जी आँ दोस्तों आप सभी को सुनकर भी हरानी होई ओगी क्योंकि अपना श़तक पूरा कर लिया था जी आइन मुश्किल परिस्थित्यों में मुश्किल पिच्पर भी रोइच चर्मा ने हार नहीं मानी वो जानते थे कि शुरुआत में भले दिक्कतों का सामना करना पड़े लेकिन एक बार अगर बल्ला जम गया तो इस मैदान पर खूब रन बनाए जा सकते हैं रोहिद शर्मा की ऐजी बल्ले बाजी देखकर बाकी आने वाले बल्ले बाजों को भी काफी कॉन्फिटेंस बिल्ड हुआ और दोस्तों यहाँ पर रोहिद शर्मा का साथ निभाने वाले सर्वरास खान ने तो अपना अर्ध शतक वो भी टेस्ट क्रिकेट में मातर बासर गेंदों में पूरा कर दिया अब दोनों बल्ले बाज इस चरम पर बल्ले बाजी कर रहे थे कि श्री लंका के गेंदबाजों को सोचना पड़ रहा था कि आकिरकार भारत के बल्ले बाजों को आउट कैसे किया जाए यहाँ पर दोस्तों रोहित शर्मा को आउट करने के लिए कप्तान धननजडी सिल्वा हर तरह की रणनीती बना रहे थे और वो जानते थे कि रोहित का एक विकेट गिरते यहाँ पर मुकाबला जरूर भसेगा लेकिन यहाँ पर रोहित शर्मा पहले ही तैयार थे जिसे देखकर श्री लंकाई गिंद बाजों के मन में चूहे काट रहे थे कि आकिरकार अगर रोहित का बल्ला ऐसे ही चलता रहा तो वो मुकाबले में जरूर पिछर जाएंगे यहाँ पर रोहित शर्मा ने अपना अप्राम ग्रूप धारन कर लिया लेकिन इस मुकाबले में 144 रण बना कर जब रोहित खेल रहे थे तबी उनका विकेट कमिन्डू मैंडिस को मिला जी हाँ दोस्तों कमिंडो मेंडिस ने लेक ब्रिक के गेंद के बाद रोहित शर्मा को पुल शॉट खेलने पर मजबूर के और पुल शॉट लगाने के लिए गए रोहित शर्मा जहां अकसर छक्के बटोरते हैं तो वहाँ जहां आज एंजलो मैथ्यूज ने ये शांदार कै पैच लबकर भारती टीम को पांचवां बड़ा जटका दिया जहां रोहित शर्मा एक्सोट अंचास रन बना कर आउट हुए और अपनी इस पारी में रोहित ने पंदरा चौके और चार बड़े चक्के भी लगाए अब रोहित शर्मा के आउट हो जाने के बाद मैदान प रोट करवाया और सर्फरास खान का विकेट गिरते के साथ ही आज का ये मुकाबला भारती टीम के लिए थोड़ा सा पेचिता जरूर हो गया जहां सर्फरास 86 रन बना कर पवेलियन लोटे लेकिन दोस्तों अभी भी मैदान पर रविंदर जड़ेजा टिके हुए थे जिन् भारत की टीम इस मुकाबले को जीतने की प्रबल दावेदार हो जाएगी क्योंकि हमें नहीं लगता कि 400 के पार अगर भारत की टीम गई तो श्री लंका की टीम 400 के करीब भी पहुँच पाएगी और अगर भारत एक तरफा मैज जीतेगा वो भी श्री लंका को दौनों पार गवा कर 380 रन बनाए हैं लेकिन दोस्तों अब आपको क्या लगता है कि टीम इंडिया क्या दूसरे दिन 500 से अधिक रन बना कर श्री लंका को हरा पाएगी अब जडेजा की बैटिंग को 10 में से कितने नंबर देना चाहेंगे अपनी राय नीचे कॉमेंट करके जरूर बता भारत के खिलाफ 254 रन बनाने में कामयाब रही और इस दोरान भारत के लिए सबसे ज़्यादा चार विकेट अर्शदीब सिंगे नाम रहे तो वहीं दो विकेट रियान पराग ने हासिल किये अब दोस्तों बारी थी भारतिय बले बाजों की इस मैदान पर कुछ चमतकार क दिखाने की दोस्तों खराब फॉर्म में चल रहे शुभुमन गिल से आज सभी को काफी उमीद है थी लेकिन दोस्तों जब शुभुमन गिल और अभी शेक शर्मा ने पारी की शुरुआत की तो आज गिल काफी बड़ी गलती कर बैटे उनके पास मौका था आज बड़ी प गिल जब आउट हुए तो बल्लेबाजी के लिए उत्रे खुद कप्तान सूर्या जहां सूर्या और अभी शेक शर्मा पर हर किसी की निगाहें थी कि ये दौन बल्लेबाज दूसरे विकेट के लिए कितने रन जोड़ पाते हैं इस दोरान सब कुछ सही चल रहा था ये पारी 90 रनों के पार कड़ी थी देखते ही देखते ही देखते ही इन दौनों खिलाडियों के बीच 100 रनों से अधिक की मजबूत पार्टनर्शी बोच चुकी थी दौनों तरफ से दौनों खिलाडी केवल चौक्य और चखकों से ही बात कर रहे थे इसी बीच कप्तान तूफानी और दिशदक केवल 30 गेंद में ठोब दिया जो टीम इंडिया की जीत के लिए बेहद महत्वपून माना जा रहा था इन दौनों ने भारत को मैच में मजबूत इस्तिती में लाकर खड़ा कर दिया था लेकिन दोस्तों अभी शेक शर्मा भी अपनी साज़दारी को ज्यादा देर तक आगे नहीं बढ़ा पाए और उने चार्स रन बनाकर वो आउट हुए अब पूरी जिमेदारी भारत के दो सबसे खतरनाक बलेबास संजु सैमजन और सूड़े कुमार यादव के मजबूत कंधों पर आ चुकी थी मैच जिताने की क्योंकि इनके अलावा कोई और बलेबास भारती टीम को जिताने का दम रखता नहीं था अब दोस्तों यहाँ संजु ने भी आते ही अपने विस्पोटक अंदाज में एक तरफ से बंगलादेशी गेंदबासों की बेरहमी से कुटाई करनी शुरू कर दी दोनों मिलकर साज़ेदारी को आगे बढ का आनंद उठा रहे थे उन्होंने सबसे पहले तो मातर 30 गेंदों में अपना अर्द शदक पूरा गिया और अर्द शदक जड़ने के बाद वो अपने शदक की और आगे बढ़ चले इस दोरान अंतिमोवर तक जब मैच पहुँचा तो भारत को मुकाबला जीतने के लिए च्छे गेदों में 21 रन की दरगार थी अब स्ट्राइक पर संजू थे बांगलादेश की तरफ से अंतिमोवर लेकर आये थे मुस्तफिसुर रह्मान अब यहां पहली गेंद मुस्तफिसुर ने यॉरकर लेंथ पर डाली जो कि संजू से पूरी तरह से मिस हो गई और कोई रन किस बां – टाली बांगलादेश